आज हम रिव्यू करने वाले हैं VGR V439 Hair Dryer का और जानेंगे क्या ये Hair Dryer Under 1001 of the best option हो सकता है या पिर नहीं So make sure वीडियो को हम तेक देखेगा जरूर तो कुछ इस तरह के simple से box में पेक होके आता है अपना Hair Dryer और जैसी हम box को open करते हैं सबसे पहले हमें देखने को मिलता है एक Concentrator साथ में दिया गया है VGR का ये Hair Dryer और add in यहाँ पे बस एक user manual देखने को मिल जाता है that's it तो छिली सबसे पहले हम इस Concentrator को अपने Hair Dryer पे attach कर लेते हैं attach करना बहुत ही असान है और अगर हम इस Hair Dryer के सबसे खास बात की बात करें तो भाई वो है इसका handle जो very easily fold हो जाता है कुछ इस तरह से तो अगर आप travel अगर बहुत ज़्यादा करते हैं तो bag में carry करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी Hair Dryer की front end side में VGR के bending दिया गया है और ये Hair Dryer completely black color के साथ में आता है look watch smoothie ये Hair Dryer काफी हद तक cool लगा और Hair Dryer जो है काफी ज़्यादा हलका भी है और हाथो ग्रिप में काफी अच्छी तरह से आ जाता है तो use करने में कोई तकलिफ हमें नहीं होगी इस पे दिया गया है DC motor जो support करता है 1200 to 1600 Watt का power और यहाँ पे hot and cool air दोनों का support भी दिया गया है इस पे दिया गया है 2 pin jack और overall cable length की बात करें तो ये है around 1.8 meter at the same time इसका air throw जो है आप two setting में adjust कर सकते हैं medium and high at the top में जो बटन आप देख रहे हैं इसके help से आप decide कर सकते हैं आपको cold air चाहिए कि hot air चाहिए फिलल चलिए बढ़ते हैं आगे और करते हैं इसकी live testing कितने दिर में ये बालों को सुखा पाता है अच्छी तरह सेट कर पाता है चलिए इसकी live testing आपको करके हम दिखाते हैं और दोस्तों इस hair dryer के extreme test करने के लिए हमने बाल को पूरी तरह से भिगो लिया है ताकि आपको दिखाते हैं exactly इसकी performance कैसी है तो चलिए सीधे करते हैं इसको on और देखते हैं कितना समय लेता है हमने बाल को अच्छी तरह से dry करने में विच्छ आपको बता दो air throw जो है air किस फिर वो काफी ज़़ा तेज है तो I don't think ज़़ा समय लेना चाहिए All right guys जैसे कि आप देख सेक्टेम finally हमने अपनी hair को अच्छी तरह से dry कर लिया है बिल्कुल भी पानी नहीं है बालों में और बिल्कुल भी वक्त नहीं लेता ये hair को dry करने में और overall इस VGR hair dryer का quality मुझे काफी हस्तक सही लगा इस एक hair dryer को gens plus ladies दोनों ही इस्तेमाल भी कर सकते हैं और अगर आप इसको लेने के बारे में सोच रहे हैं मेरे तरफ से highly recommended है आपको शिकायात कम होका नहीं मिलेगी क्योंकि air throw rate इसका बहुती जबर दस्त है उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा तो like ज़रूर करें और hair dryer का link आपको इसी वीडियो का description पे मिल जाएगी और else आप सीधे यहाँ पे click करके भी इसको buy कर सकते हैं याद रहे हमारे link से लेंगे तो हमें थोड़ी से help होगी और hair dryer आपको सबसे सबसे दाम पर मिल जाएगी चैनल वीडियो पहले बार देख रहे हैं सबस्क्राइब ज़रूर करें और जाते जाते घंड़ी को जबाद दीजिए ठैंक्स पर वाचिंग